बेहत मुश्किल है राजे स्खन्ना का यह रिकॉर्ड तोड़ना। फिल्म जगत में 1969 से 1971 के दसक में लगबग 15 हीट फिल्में देने वाले अभिनेता राजे स्खन्ना का रिकॉर्ड आज भी वरकर आ रहे हैं। यहाँ पेश है उनके जीवन से जुड़ी कुछ बाते हैं। 1966 में रिलीज हुई फिल्म आखरी खत से वॉलीवोड में कदम रखने वाले अभिनेता ने अपने फिल्मी केरियर में 160 फीचर फिल्म और 17 लगू फिल्मों में काम किया। तीन बार अपनी बेहतरी नदकारी के लिए फिल्म फेर के सरसेष्ट अभिनेता का पुरुषकार जीतने वाले राजेस खन्ना का जन्म 29 दिसंबर 1942 में अमरित सर में हुआ था। राजेस को उनके जेविक मातापिता के रिष्टदार चुंगनी लाल खन्ना और लिलावती खन्ना ने पाला पोशा उनके असली मातापिता का नाम लाला हीरानंद और चंदरानी खन्ना था। सेंट सिवरिस्टेन गोवा हाई स्कूल से जितेंदर के साथ स्कूल की पढ़ाई खत्म करने के बाद राजेस ने थेयटर का रूख किया। अपने स्कूल और कोलिज के दिनों में उन्होंने के नाटकों में अपने अभीने के दम पर पुरुसकार वेजी थे। राजेस उनकम लोगों में से थे जो 1960 के दशक में अपनी नई एमजी स्पोस्ट कार से थेयटर पहुंचते थे। राजेस की पंद्रह हिट फिल्मों में आराधना, इत्तिफाक, डॉली, बंदन, दो रास्ते, डटरेन, सच्चा जूटा, सफर, कटी पतंग, आनमिलो सजना, आनंद, मर्यादा, हाती मेरे साथी, अमर प्रेम, अंदाज, दुस्मन और अपना देश शामिल है। उन्हें फैसन डिजाइनर और अभिनेतरी अंज्यू मेहंद्रू से प्यार हुआ, लेकिन साथ साल तक कायम रहे, इस रिस्ते एक टूटने के बाद, उन्हें सतरा साल तक एक दूसरे के संपर्क में नहीं रहे। इसी बीच अभिनेता ने मार्च 1973 में एक्ट्रेस डिमपल का पाड़ा से साधी कर ली। डिमपल से राजेस की दो बेटिया हैं, डिमपल और रिंकी खन्ना, ट्विंकल और रिंकी खन्ना, ट्विंकल ने भी फिल्मी केरियर के दोरान कहीं सफल फिल्मे की और बाद में अभिनेता अक्ष्यकुमार से साधी कर ली। रिंकी को फिल्मों में उतनी सफलता हासिल नहीं हुई, जिंदा दिली की पैचान रही अभिनेता राजेस ने राजनीती में भी हाथ आजमाया। जून 2012 में राजेस की तवियत विगड़नी सुरू हो गई, 23 जून को उन्हें लिलावती हस्पताल में भरती किया गया, हाला कि स्वस्थ ठीक नहीं होने के कारण उनको होश्पिटल में रखा गया। जोदे जुलाई को एक बार फिर हस्पताल लाया गया, इस महान अभिनेता ने 18 जुलाई 2012 को अन्तिम सांस ली।